Hello friends, welcome to Rahul sisodiya Academy. देखिए, जो पीईटी 2022 का एग्जाम हुआ है, साल में पीईटी 2022 वालों के लिए बम्पर भर्ती है। देखिए, 15,000 से अधिक का यहाँ पर अध्याचन अब तक UPSSSC आयोग को प्राप्त हो चुका है और उसके बाद में भी विभिन्न भर्तियों के जो अध्याचन है वो UPSSSC आयोग को प्राप्त हो रहे हैं। तो पीईटी 2022 का जिन्होंने स्टूडेंटों ने एग्जाम दिया है उन सभी के लिए एक ये सुनहरा मौका है, क्योंकि यहाँ पर पीईटी 2022 के जरिए से काफ़ी अधिक वैकेंसी देखने को मिल सकती है। चलिए देखते हैं फिर क्या न्यूज है। देखिए, जो पीईटी का परिणाम है वो या तो दिसंबर के लास्ट में या फिर जनवरी के शुरुआत में आने की पूरी तरीके से उम्मीद है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 पीईटी वालों के लिए नए साल में भर्तियों का रास्ता खोलेगा। इसके पहले दिसंबर के आखिरी या जनवरी के पहले हफ्ते, या तो दिसंबर के लास्ट में या फिर जनवरी के पहले हफ्ते में परीक्षा परिणाम देने की तैयारी है। आयोग तब तक भर्तियों के लिए नया विज्ञापन नहीं निकालेगा। स्तर पर इसको लेकर फैसला हो गया है। 25 लाख भर्ती की लाइन में देखिए, जो UPSSSC PET का एग्जाम दिया था उसके बारे में बोला गया यहाँ पर कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित पीईटी 2022 में वैसे तो सैंतीस पॉइंट फाइव एट लाख यानी साढ़े सैंतीस लाख के समथिंग पंजीकरण कराया था, रजिस्ट्रेशन कराया था, लेकिन परीक्षा में पच्चीस पॉइंट वन टू यानी 25 लाख के समथिंग अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे। पीईटी की वैधता अवधि एक साल के लिए होती है, जो वैलिडिटी होती है वो एक साल के लिए होती है। जो 2021 का जो पीईटी है उसे कहाँ तक इंक्रीज कर दिया गया वो भी इसकी 8 जनवरी तक वैधता बढ़ाई गई है। वैसे अक्टूबर में ही समाप्त हो रही थी, लेकिन कब, इसलिए जब तक वर्ष 2022 का परिणाम नहीं आता है तब तक नई भर्तियों के लिए विज्ञापन आयोग नहीं निकालेगा। यानी कि ज़्यादातर जो उन्होंने भर्ती करीब 2500 या 3000 के समथिंग वैकेंसी है जो कि उन्होंने देनी थी वो 2021 के जरिए से आएंगे और सभी वैकेंसी 2022 का जब result आ जाएगा पीईटी का तभी नई भर्तियों के लिए विज्ञापन आयोग तभी निकालेगा। result के बारे में बताया गया किस प्रकार प्रोसेस में result. स्कैनिंग का काम शुरू हो चुका है। आयोग के एक अधिकारी के मुताबिक पीईटी 2022 का परिणाम देने के लिए स्कैनिंग का काम शुरू करा दिया गया है। इसे दिसंबर तक दूसरे हफ्ते तक पूरा कराने की तैयारी है। देखिए, इसके बाद परिणाम तैयार कराते हुए दिसंबर के आखिरी या जनवरी के पहले हफ्ते तक परिणाम जारी किया जा सकेगा। देखिए, 15,000 रिक्तियों के प्रस्ताव आयोग के पास अब तक 15,000 वैकेंसी का जो अध्याचन है वो आयोग को प्राप्त हो चुका है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास विभिन्न विभागों के समूह ग के रिक्त पदों के प्रस्ताव पहुंच रहे हैं। इन प्रस्तावों इन प्रस्तावों का भी मिलान कराया जा रहा है। विभागवार दूर कराए जा रहे हैं, जिससे पीईटी परिणाम आने के बाद विज्ञापन निकालने का दौर शुरू करा दिया जाएगा। आयोग को अभी तक विभिन्न विभागों के पंद्रह हजार के आसपास रिक्तियों के प्रस्ताव मिले हैं। इन्हें श्रेणीवार मिलान कराया जा रहा है। उदाहरण के लिए समकक्ष योग्यता वाले पदों को एक किया जा रहा है, जिससे इसके आधार पर विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लिया जा सके। तो कहने का मतलब है, देखिए जो पंद्रह हज़ार अध्याचन प्राप्त हो चुके हैं और जब तक पीईटी का result आएगा तब तक UPSSSC आयोग को आयोग द्वारा अध्याचन अध्याचन और प्राप्त होते रहे और प्राप्त हो जाएंगे। तो इस प्रकार पीईटी 2022 के जरिए से, क्योंकि चुनावी टाइम भी आने वाला है, तो इस प्रकार पीईटी 2022 के जरिए से काफ़ी अधिक वैकेंसी आने की उम्मीद है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।